सबसे पहले इंतरखाव पारुकी जी आपी की साथ शुरुवात करना चाहूंगी प्रजातंत्र का जिक्र करते करते उधव जी ये क्या कह गए कि जमाना एकसा नहीं रहता लोगतंत्र में धमकी की गुंजाइश तो नहीं होती सर्थ प्राची जी जिस तरीके से उद्दव संजेराउंच जी को के घर पर जो एडी ने अपना जिस तरीके से जाकर और उन्हें ले जाया गया हम आपको से बताना चाहेंगे कि उन्होंने साथ अगस्तक का समय मांगा था कि हमें थोड़ा सा साथ अगस्तक का समय दीजिए हम आकर जो भी सावाल रहेंगे उसका पूरा जवाब देंगे लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि उससे पहले आकर उन पर इस तरीके से कारवाई करना ये एक बात सोचने की है और ऐसा नहीं है कि इससे पहले उनको न जिम्बेदारी है इस समय में सिवशेना को किस तरीके से मजबूत करना आगे लाना है तो इस समय में ये सारे काम के बीच में इन चीजों को भी अटेंट करना है इसके लिए उन्होंने समय मांगा था लेकिन जिस तरीके से कल जो भी उन पर कारवाई हुई इसका हमें आगे देखना है कि जो भी चीज होगी हमें कानून पर पूरा भरोसा है और वो जल्दी छुटकर वापस आ जाएंगे। कानून पर भरोसा है और जो होगा वो हम सब के सामने आएगा बिल्कुल लेकिन उससे पहले क्लीन चीट अगर नेताओं को देदेंगे तो सवाल खड़ा होगा प्रेम शुकला जी जमाना एक सा नहीं रहता दिन बदलते हैं उधव ठाकरे साब क्या रहे हैं आप ही कि तरफ इ नहीं है ना उनका अधिकारक्षेत्र है यह अधिकारक्षेत्र करने के लिए हमारे यहां नियाएपालिका है और नियाएपालिका बेहद चुस्त दुरुस्त और स्वस्त है ऐसे में क्या स्रीमार उद्धा ठाकरें को भारत की नियाएपालिका पर विश्वास नहीं है जब भारत की नियायपालिका में यह मामिला गया हुआ है, जब एडी जो है, वो जवाब दे है नियापालिका के लिए, अगर एडी किसी पर गलत कारवाई करेगी, तो निश्चित तोर पर उसका संग्यान नियाए पालिका लेगी और इनके पास तो वकीलों की बड़ी-बड़ी फौज है अब वह फौज आकर वहां से तकर देए इस तरह का पत्रकार संविरन करके लोगों को धंकाईयां चंकाईयां करके क्या हासिल करेंगे या तो याद ही किया इनके कारेकाल में किस तरह से जो है अरनव गोश्वामी जैसे पत्रकार के खिलाफ कारवाई हुई और उसके लिए बॉम्बे हाइकोट ने भयंकर तरीके से उद्धो ठाकने की सरकार को फटकारा तो ये इस तरह की कारवाईयां विदाउनित राना के खिलाफ किस तरह से हनुआन चाली सा पढ़ने पर राजद्रो का मामला कर दिया तो जो जिस तरह का काम करता उसको लगता है कि दूसरे भी वैसे ही काम करते होंगे हर अपराधी दूसरों को अपराधी समझने की गलती करता है यहां पर जो भी कारवाई है वह तथ्च्छों के आधार पर है तथ्च्छों के आधार पर कारवाई नहीं होगी वो टाइमिंग को लेकर सवाल खड़े कर रहे हैं कि आप मुद्दे को भटकाना चाहते हैं क्योंकि राजपाल ने जो बयान दिया उस बात का विरोध कर रही थी शिव से ना तो आपने भटका दिया शिफ्ट कर दिया मु परवरता निदेशाले की नोटिस कब की है परवरता निदेशाले ने इनके सहयोगी साथी प्रविण राहुत को फरवरी 2022 में गिरफ्टार किया है और उसके HDIL के जितने भी लोग है और देर दो साल से जेल में है तब क्या हुआ था मुझे पताएं कि यह जरा है HDIL जिसने पत्राचाल को डेवलोप करें में जिस कमपनी को FSI मली और कृपा करके आधरेनी उद्व टाकरे बताएं जो 614 सी टेनेंट है जो महादा में अपना गर जिनका था जिनके घरों को गिजा दिया गया और 15-16 वरशों से 2008-2022 14 वरशों से वो उनको ना पने घर का किर आप कह रहें कि घोटाला वहां पर हुआ है उसकी जांच उनी चाहिए इंतकाव फारुकी जी आप छोटा सा जवाब दीजेगा और भी महमाने फिर उनके पास जाओंगे पराची जी देखिए हम सबने देखाई कि कुछ दिन पहले हमारे महरास्टरा के गवर्नर जो थे उन्होंने एक ऐसा बयान दिया जिससे पुरे महरास्टरा में एक बावाल जैसा खड़ा हो गया हमें ऐसा लगता है कि उसी के कुछ दिनों बाद इस तरीके का एक डिसीजन एक हमारे सामने चित्रा आता है कि संजेराज जी के घर पर एडी की रेड होती है क्या हमें ये ऐसा समझना चीए कि ये मन हटाने के लिए ये मन बठाने के लिए इसारी चीज़े पूरे मामले में जाच कर रही थी कि आप इसे जोड़ देते हैं किसी और सरे मुद्दे से गलत है ना आप कैसे केंद्रे एजनसी की ट्रांस्पेरेंसी पर सवाल खड़े कर देते हैं सचिन सावन जी भी जुड़ गये हैं कॉंग्रस के नेता अमारे साथ सचिन सावन जी ये एडि अगर कोई कार्रवाई करने चलती है प्रदेश कोई भी हो इतना होहला क्यूं मत जाता है धंकी भी निकलकर आ जाती है सामने देखिए ये तो मैं समझता हूं कि लोकसभा में और राज्यसभा में जो जवाब भारतिय जन्ता पार्टी के सरकार ने स्वयम दिया है कि लगबख 5400 मामले दर्ज हो चुके हैं और सिफ 30 मामलों में दोशी पाया गया है और पूरी तरह से गए आठ बर्श में हमने देखा कि सिर्फ भारतिय जन्ता पार्टी के जितने भी विरोधक हैं उन्हीं के ओपर एड़ी की कारवाई होती है अब जो इस तरह से अभी महाराष्टर में देखा जाए तो दो चीज़र के बारे में मैं बताना चाहूंगा वे प्रेप शुगला जी को भी सुन रहा था उन्होंने यही पत्राचाल का मामला बताया और उन्होंने कहा कि मराटी मानूस को जगा देने के लिए यह लोगों ने जो देना चाहिए तो जिस कमपणी ने गुटाला किया है वो HDIL कमपणी के जो मालिक है वो अभी जेल में है और उसी HDIL कमपणी से भारतिय जन्ता पा तो वो क्या उसकी जांच नहीं होनी चाहिए तो ये दूसरे और ये पूरी एडी की कारवाई के वज़े से अभी 77 हुआ है महाराष्टर में ये कोई हिंदूत्व का चमतकार नहीं था ये भारतिय जनता पार्टी का इडितकार था जिसके वैसे 77 हो चुका है तो जिनके ओपर जिन विदायकों के ओपर जिन नेताओं के ओपर भारतिय जनता पार्टी ने आरोप लगाए आज उनी का समर्तन लेते हुए इनको शरम नहीं आती क्योंकि ये पूरी तरह से लज्जा हिन हो चुके हैं और इनको एडी की कारवाई इसलिए की जाती है क्योंकि विरोधों के आवाज को बंद करना है तो यहां संजे राहोती के ओपर कारवाई हो रही है तो पूरे देश बर में जितने भी विपक्ष के लोग है उनके ओपर कारवाई हो रही है। आ नहीं रहा, एडी उसे गरफतार कर रही है, दिककत क्या है? सची तु भारा है गाने दीजी? प्राची जी, बिल्कुल सही है, अबर एडी प्रामानिक्ता से काम करती है, तो एडी को काम करने दीजी, इस पर कोई आपत्य होने का सवाली नहीं उठता. एडी एक स्वतंत्र यंत्रणा है, स्वायत यंत्रणा है, उन्होंने काम करते हुए, सिलेक्टिवनेस नहीं दिखाना चाहिए, मेरा कहना यह है कि क्यो एडी सिलेक्टिवली काम कर दिये, क्यो एडी चुनिंदा, गैर बाजपा के लोगों पर यी एक्शन ले रही है, आप द इसी बात है, तो एक वाइद पेपर प्रडाम ने एक वाइब प्रफेपर प्रज़ करनाँ चाहिए, यज भारत के प्रदान मंत्री ने एक वाइद प्रडेब करना चाहिए, रहे हम całMmरुनी कुर्णि चाहिए AJ चाहिए कि बाजपा के अठरा राजो में और केंदर सरकार में बिल्कुल करप्शन नहीं है और उदर मनी लॉंडरिंग होता नहीं है हमारा सवाल सिर्फ इतना यह अगर एडी सही तरीके से काम करती है तो महीश चोहां जी अगर आप को रबता है किसी और स्टेट में इंडिया टीवी न्यूस, गूगल प्ले स्टोर या अप स्टोर पर